तो स्वागत है आपका हमारे चैनल POLYTECHNIC CLASSES में फ्रेंड्स। तो आज हम कुछ नए टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। आज लेक्चर नंबर टू है जो कि हमारा ये चैप्टर वन है बेटा। सबको मैं बता दूं ये हमारा चैप्टर वन चल रहा है इस समय लेक्चर नंबर टू का, जिसमें हम सोर्सेज ऑफ एनर्जी को काफ़ी चीज़ों को कवर कर रहे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन हमारे वीडियोस के टाइम टू टाइम आपको मिलते रहेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं ये जो सब्जेक्ट है हमारा BMEE, ठीक है, जो कि ये Civil Engineering ब्रांच में चलता है, ठीक है, और एक है BMCE जो कि ये हमारा Electrical ब्रांच में चलता है। तो ये जो वीडियो हमारी है ये वीडियो दोनों सब्जेक्ट्स के लिए इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि जो इसका Mechanical पोर्शन है बेटा ये दोनों ब्रांचेस के लिए सेम है, कॉमन कोर्स है, कॉमन सिलेबस है। इसीलिए जो बच्चे हमारे Civil Engineering के जुड़े हुए हैं या जो Electrical के इंजीनियरिंग के जुड़े हुए हैं तो वो आपस में अपने फ्रेंड्स को ये वीडियो को शेयर कर सकते हैं और बता सकते हैं, जिससे उनको भी आप, आप, आ, उनको भी इनको इन चीज़ों के बारे में पता चले फ्रेंड्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। सबसे पहले हम बात करेंगे कि हमारा जो सबसे पहली बात है कि जो हमारा सोर्सेज ऑफ एनर्जी क्या-क्या होती है, ऊर्जा के क्या-क्या स्रोत होते हैं। सबसे पहली बात है कि ऊर्जा के हमारे जो स्रोत होते हैं कई प्रकार के होते हैं, जो हमारे नेचर में फाउंड पाए जाते हैं, प्रकृति में पाए जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला है हमारा फॉसिल फ्यूल, जिसे हम लोग कहते हैं थर्मल एनर्जी सोर्सेज। दूसरा है हाइड्रो एनर्जी सोर्सेज, जिसे कहते हैं जल ऊर्जा स्रोत। ठीक है, तीसरा है हमारा टाइडल एनर्जी, जिसे कहते हैं ज्वार ऊर्जा स्रोत। ठीक, चौथा है हमारा चौथा है हमारा विंड एनर्जी सोर्स, पवन ऊर्जा। नेक्स्ट है सोलर एनर्जी, सौर ऊर्जा। और उसके बाद है बायोमास एनर्जी, जैव ऊर्जा। ठीक, उसके बाद है न्यूक्लियर एनर्जी रिसोर्सेज, ठीक है, न्यूक्लियर एनर्जी रिसोर्सेज जिसे कहते हैं नाभिकीय ऊर्जा स्रोत। उसके बाद नेक्स्ट है लास्ट हमारा बचता है जियोथर्मल एनर्जी सोर्स, भू, भू ऊष्मीय ऊर्जा। तो हमारे जो ऊर्जा के स्रोत होते हैं वो आठ प्रकार के होते हैं, एट टाइप्स के हमारे एनर्जी सोर्सेज होते हैं जो कि अवेलेबल होते हैं हमारे नेचर में, एनवायरनमेंट्स में। ठीक है, तो हमें सब चीज़ों के बारे में हमें डिस्कस करना है। ठीक है, सारे चीज़ें सारे हम लोग को डिस्कस करना है कि कौन-कौन से सोर्सेज किस तरीके से होते हैं, इनका क्या-क्या होता है बेटा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, सबसे पहला है हमारा कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज, जो कि हम कहते हैं परंपरागत ऊर्जा स्रोत। ठीक है, तो परंपरागत ऊर्जा स्रोत क्या होते हैं, वो ऐसे स्रोत होते हैं जो हम लोग काफ़ी समय से प्रयोग में ले रहे हैं। ठीक है, लेकिन इनके क्या होते हैं, प्रकृति में सीमित भंडार होते हैं, सीमित चीज़ होती हैं और इनके समाप्त होने की संभावना होती है। मीन्स ये हमारे धीरे धीरे ख़त्म हो। जैसे हम बात करें कोयला होता है, तेल होता है, गैसेस होते हैं, तो ये सब क्या है बेटा, ये सब इस तरह के स्रोत हैं, सोर्सेज हैं जो कि हमारे यूज़ तो हो रहे हैं डेली लाइफ में, लेकिन क्या है कि इनकी जो ख़त्म है, ये जो ख़त्म हो जाएंगे तो ये कुछ समय के बाद क्या होंगे, धीरे धीरे क्या होंगे, ये ख़त्म होने लगेंगे।
ठीक है, तो ये हमारे दोबारा नहीं बन सकते। एक बार अगर ये बन चुके हैं तो ये हमेशा ख़त्म ही होंगे, कुछ समय के बाद, कुछ समय अंतराल के बाद ये धीरे धीरे ख़त्म होते रहेंगे। ठीक है, जो इसीलिए इसे कहते हैं हम लोग कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज, परंपरागत ऊर्जा स्रोत। आपने पढ़ा होगा नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज भी पढ़े होंगे। ठीक है, non renewable non renewable energy sources पढ़े होंगे आपने। तो जो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज होते हैं वही हमारे कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज होते हैं, परंपरागत ऊर्जा स्रोत होते हैं। मीन्स ये हमारे स्रोत ऐसे हैं, सोर्सेज ऐसे हैं जो हमारे ख़त्म होंगे समय के साथ। ठीक है, और ये काफ़ी समय से पहले से भी प्रयोग में हमारे आ रहे हैं। ठीक है, तो ऐसे हमारे जो सोर्सेज होते हैं, जो एनर्जी सोर्सेज होते हैं, वो हमारे कहलाते हैं कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज या परंपरागत ऊर्जा स्रोत। ठीक है, इसका नेक्स्ट बात कर रहे हैं, नेक्स्ट है हमारा नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज। तो नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज कौन से होते हैं? अपरंपरागत ऊर्जा स्रोत। मीन्स कि वो जो एनर्जी सोर्सेज होते हैं जो हमारे कुछ समय से प्रयोग में आ रहे हैं, लेकिन इनके ख़त्म होने की संभावना नहीं होती है। मीन्स ये कभी भी ख़त्म नहीं होंगे। ठीक है, ये बनते रहेंगे और ख़त्म होते रहेंगे, बनते रहेंगे, ख़त्म होते रहेंगे। मीन्स ये कभी भी फिनिश नहीं होंगे। ठीक, तो इस तरह के जो हमारे सोर्सेज होते हैं वो हमारे कहलाते हैं नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज, जिसे हम लोग कहते हैं रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज। ठीक है, जिसे हम लोग कहते हैं रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज। ठीक है, तो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज को भी हम लोग कहते हैं नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज, अपरंपरागत ऊर्जा स्रोत। ठीक है, जैसे हम कहते हैं सोलर एनर्जी, सौर ऊर्जा, विंड एनर्जी, पवन ऊर्जा, ज्वार एनर्जी, ये हमारी हो गई टाइडल एनर्जी हो गई, ठीक, जैव ऊर्जा हो गई, उसके बाद ये जियोथर्मल एनर्जी हो गई, भूष्मीय ऊर्जा। ठीक है, तो ये जितनी भी ऊर्जा हैं ये सब कैसी हैं हमारी, ये सब हमारी इस तरह की सोर्सेज हैं जो कि हमारी कभी भी ख़त्म नहीं होंगी। ठीक है, सौर ऊर्जा कभी ख़त्म नहीं होगी, पवन ऊर्जा कभी ख़त्म नहीं होगी, यूज़ होती रहेंगी फिर बनेंगी। ज्वार ऊर्जा, टाइडल एनर्जी कभी ख़त्म नहीं होंगी, जैव ऊर्जा कभी ख़त्म नहीं होंगी। ठीक है ना, और ये हमारी जियोथर्मल एनर्जी, भू ऊष्मीय ऊर्जा, जैव ऊर्जा मीन्स कि हमारी जो बायोमास बायोमास हमारी एनर्जी होती है। ठीक है, तो ये सब हमारे इस तरह के जो हमारे स्रोत होते हैं जो कभी भी ख़त्म नहीं हो सकते। ठीक है, ये कुछ समय से प्रयोग में हमारे आ रहे हैं, तो इसे हम लोग कहते हैं नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज। ठीक है, तो अब सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे थर्मल सोर्स और फॉसिल फ्यूल्स एनर्जी सोर्स। ठीक है, जिसमें कहते हैं हम लोग ऊष्मीय ऊर्जा स्रोत या जीवाश्म ऊर्जा स्रोत। ठीक, तो ये क्या होता है बेटा, देखो यहाँ पर बात कर रहे हैं कि वह सोर्स जो जो ईंधन जैविक पदार्थ के दबने और ताप के कारण अंतर्गत कोयला, तेल या गैस आदि में परिवर्तित हो जाते हैं, तो ऐसे स्रोत को ऊष्मीय ऊर्जा स्रोत कहते हैं। मीन्स बेटा क्या होता है कि ऐसे सोर्सेस जो काफ़ी समय तक क्या होता है पृथ्वी पर दबते रहते हैं, ठीक है, वो हमारे पदार्थ क्या होते हैं, जो हमारे जैविक पदार्थ होते हैं, ठीक है ना, ऑर्गेनिक जो मटेरियल्स होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, पृथ्वी पर धीरे धीरे दबते रहते हैं और उनके कई सालों तक दबने के कारण क्या होता है कि वो हमारे कोयला में, ठीक है, उसको फ्यूल में कन्वर्ट होते हैं, गैस में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो इस तरह के जो हमारे सोर्सेज होते हैं ये हमारे कहलाते हैं थर्मल सोर्स, और इसे कहते हैं फॉसिल फ्यूल्स। आपने सुना होगा फॉसिल फ्यूल्स, तो फॉसिल फ्यूल्स क्या होते थे, वो ऐसे सोर्स होते थे जो काफ़ी समय तक हमारे क्या होते थे, पृथ्वी के अंदर, अर्थ के अंदर दब जाते थे और टेम्परेचर, कुछ टेम्परेचर पाने के कारण, कुछ टेम्परेचर बढ़ने के कारण धीरे धीरे क्या होते थे, कई सालों के बाद वो क्या होते थे कि हमारे फ्यूल में या एनर्जी सोर्स में कन्वर्ट हो जाते थे, ठीक है। तो उन्हें हम लोग कहते थे थर्मल सोर्स या फॉसिल एनर्जी सोर्स, ठीक है। अब हम नेक्स्ट बात कर रहे हैं, नेक्स्ट है हमारा हाइडल और हाइड्रो एनर्जी सोर्सेज, जल ऊर्जा स्रोत। तो जल ऊर्जा स्रोत क्या होता है कि जब हम ऊर्जा जल से प्राप्त करते हैं, वाटर से जब हम लोग एनर्जी गेन करते हैं, हम लोग क्रिएट करते हैं वाटर से एनर्जी, तो वो हमारी कहलाती है हाइड्रो एनर्जी सोर्सेज या हाइड्रल हाइडल एनर्जी सोर्सेज, जल ऊर्जा स्रोत। मीन्स जल ऊर्जा में क्या होती है, पोटेंशियल एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी होती है, प्रेशर एनर्जी होती है, तीनों एनर्जी हमारी प्रेजेंट होती है वाटर में, ठीक है। अगर वाटर की बात करेंगे हम लोग तो वाटर में तीन तरह की एनर्जी प्रेजेंट होती है, ठीक है। तीनों एनर्जी का हम लोग प्रयोग करके, ठीक है, हम लोग क्या करते हैं, उसे यांत्रिक ऊर्जा Mechanical एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं और फिर Mechanical एनर्जी कन्वर्ट करने के बाद हम लोग इसे Electrical एनर्जी में या कहते हैं विद्युत ऊर्जा में भी परिवर्तित कर सकते हैं, ठीक है बेटा। तो जो वाटर की एनर्जी होती है, अब हम लोग कहेंगे वाटर में कौन कौन सी एनर्जी होती है, तो वाटर में एनर्जी की बात करते हैं तो हम लोग काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी और हमारी क्या होती है तीसरी, तीसरी होती है हमारी हमारी उसकी प्रेशर एनर्जी, ठीक है बेटा। तो ये तीन एनर्जी हमारी होती हैं, तीनों एनर्जी को हम लोग क्या करते हैं, यूज़ करके हम लोग उसको Mechanical एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं वाटर की एनर्जी को, और उसके बाद हम लोग इसे कन्वर्ट करते हैं Electrical एनर्जी में, ठीक है। इसीलिए हम लोग इसे कहते हैं हाइडल या hydro hydro energy power sources, ठीक है। देखिए यहाँ पे, ठीक, तो जैसे आप लोग देख सकते हैं कई सारे आजकल इंडिया में, अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में बहुत सारे हमारे क्या है डैम्स बन गए हैं, ठीक है, प्रोजेक्ट्स बन गए, डैम प्रोजेक्ट्स बन गए हैं। तो वो डैम्स प्रोजेक्ट किस में वर्क कर रहे हैं हमारे, जितने भी डैम्स और प्रोजेक्ट्स बने हुए हैं हमारे, ठीक है, हीराकुंड डैम है हमारा, ठीक है, सरदार सरोवर हमारा डैम है। तो ये सारे डैम्स क्या है हमारे, ये हाइड्रो या हाइडल एनर्जी सोर्स में हमारे क्या कर रहे हैं, वर्क कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है टाइडल एनर्जी सोर्सेज, दूसरा है ज्वार ऊर्जा। अब ये टाइडल एनर्जी सोर्सेज क्या होती हैं, ये टाइडल एनर्जी सोर्सेज क्रिएट होती है हमारी इन इन हमारी ओशंस, हमारे जो समुद्र होते हैं, समुद्र में हमारी क्या होती है, टाइडल एनर्जी हमारी क्रिएट होती है, ठीक है। सूर्य और चंद्रमा के प्रभाव के कारण ही समुद्र में क्या होते हैं, ज्वार उठते हैं, ठीक है। उच्च और निम्न ज्वार में तलों के अंतर के कारण ही ज्वार ऊर्जा उपलब्ध करा सकते हैं। तो टाइडल एनर्जी क्या होती है हमारी, टाइडल एनर्जी होती है अर्थ और सन के कारण जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है वाटर में, ठीक है ना, वाटर में जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है, वाटर और जो हमारा लैंड होती है उनके बीच में जो एनर्जी डेवलप होती है, ठीक है, जिसे हम लोग कहते हैं हाई टाइड्स, सबने सुना होगा हाई टाइड्स, लो टाइड्स। तो ये सब क्या है हमारा, ये सब हमारी क्या है, ये सब हमारी क्या होती है, एनर्जीज क्या होती है, धीरे धीरे डेवलप होती हैं, ठीक है, समुद्र के किनारे, ठीक है ना, ओशंस के किनारे, रिवर्स के किनारे जो एनर्जी डेवलप होती है वो कैसे डेवलप होती है, तो होता क्या है कि जब एयर का फ्लो होता है, जब एयर हमारी बहुत तेज़ी से हवा बहती है तो एयर के फ्लो के कारण क्या होता है, जो हमारी ओशंस होती हैं, ओशन जो हमारे समुद्र होते हैं उसमें जो वाटर का करंट है, वाटर का जो फ्लो की स्पीड है वो क्या होती है, बढ़ जाती है। और उसके बढ़ने के कारण जब वो हमारे किनारे तट तट पर या ज़मीन पर टकराती है तो टकराने के कारण क्या होता है, सडन क्रिएट या कहते हैं सडन इलेक्ट्रिक करंट बनता है, ठीक है। अगर वो बनेगा तो उससे क्या होगा बेटा, जैसे मान लो कि ये हमारे ये ये क्या है हमारा, ये हमारा मान लीजिए ये रिवर है, ये ओशन है, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या किया कि हम लोगों ने एक टरबाइन फॉर्म का चीज़ लगा दिया, ठीक है। और यहाँ पर क्या किया हम लोगों ने, ये पोर्शन हमारा रिजर्वायर है, ठीक है। रिजर्वायर मीन्स जहाँ पर वाटर हमारा कलेक्ट होगा, ठीक है। तो क्या होगा कि जब यहाँ से इसकी एनर्जी ज़्यादा होगी, ठीक है ना, यहाँ से ओशन से ये हमारा क्या है, ये हमारा है, हमारा है समुद्र है। जब समुद्र की एनर्जी ज़्यादा होगी तो ज़्यादा होगी क्या होगी, वो हमारा टरबाइन के थ्रू पास होगा, इस टरबाइन से पास होने के कारण हमारा रिजर्वायर में जाएगा, ठीक है। और रिजर्वायर में क्या हो जाएगा, कलेक्ट हो जाएगा। ये कब होगा, जब हमारी ये जो हमारी है, ये जो हमारा समुद्र है, इसकी एनर्जी ज़्यादा है, मतलब हाई टाइड है इधर की तरफ और इधर की तरफ लो टाइड है, ठीक है। और फिर क्या होगा, जब इधर का, अब जब वापस हमारा वाटर जाएगा, जब हमारे रिजर्वायर से वापस जाएगा, जब इधर टाइड ज़्यादा हो जाएगा, जब वाटर का लेवल है रिजर्वायर में बढ़ जाएगा तो इधर का टाइड ज़्यादा हो जाएगा, तो वापस क्या होगा, एनर्जी हमारी रिजर्वायर से हमारी किस में जाएगी, वापस हमारी रिवर में चली जाएगी। तो फिर हमारे इधर पोर्शन में क्रिएट हो जाएगा लो टाइड, ठीक है, जिसे हम लोग कहते हैं भाटा, ठीक है, ज्वार और भाटा। तो जो भाटा, ज्वार कब होता है, जब यहाँ की एनर्जी ज़्यादा होती है तो ज्वार कहते हैं, और जब भाटा कब होता है, जब यहाँ की एनर्जी कम हो जाती है, यहाँ की एनर्जी ज़्यादा हो जाती है, ठीक है बेटा, क्लियर हो रहा है ये, ठीक है। तो सूर्य और चंद्रमा के प्रभाव के कारण ही समुद्र में ज्वार उठते हैं हमारे, ठीक है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, टाइडल एनर्जी कहते हैं, ज्वार कहते हैं, ठीक है, क्लियर हो रहा है बेटा। नेक्स्ट बात कर रहे हैं हम लोग, नेक्स्ट है हमारा विंड एनर्जी, पवन ऊर्जा, ठीक है। अब पवन ऊर्जा क्या होती है, वायु के प्रभाव को विंड मिल के ब्लेडों पर डाला जाता है, ठीक है। अब देखो विंड एनर्जी भी हमारी प्रोड्यूस होती है, लेकिन विंड एनर्जी को प्रोड्यूस करने के लिए हमारे पास विंड मिल होनी चाहिए। विंड मिल मीन्स एक हमारे बड़े पंखे बने होते हैं, बड़े पंखे विंड मिल टाइप के बने होते हैं जो कि लगे गए, लगाए गए होते हैं, जो कि विंड एनर्जी को प्रोड्यूस कराते हैं। तो इसमें क्या होता है कि विंड मिल का प्रयोग करके ब्लेड्स पर हम लोग क्या करते हैं, एयर के प्रेशर को क्रिएट किया जाता है विंड मिल्स पे। और जैसे ही एयर का प्रेशर क्रिएट करेंगे तो उससे क्या होगी कि Mechanical एनर्जी डेवलप होगी ब्लेड्स पे, और उसकी एनर्जी को हम लोग जनरेटर के द्वारा उसे कैच कर लेंगे जनरेटर में, और वो जनरेटर क्या करेगा, हमारा Electrical एनर्जी में कन्वर्ट कर देगा। इसी को हम लोग कहते हैं wind energy. Wind energy means वायु के प्रभाव को विंड मिल के ब्लेडों पर डाला जाता है, इससे यांत्रिक ऊर्जा उत्पन्न होती है। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत जनरेटर को चलाकर उसे विद्युत ऊर्जा में प्राप्त किया जा सकता है। ठीक है, देखो यहाँ पे हम लोग सबको दिखा दें आपको। देखो यहाँ पे क्या एयर का प्रवाह हो रहा है, एयर का प्रवाह होने के कारण एयर फ्लो हो रहा है, तो एयर फ्लो इस हमारा क्या है फैन है, फैन पे जैसे ही पड़ेगा तो फैन हमारा मूव करना स्टार्ट करेगा, और फैन जैसे मूव करेगा तो एनर्जी का ट्रांसफ़र करेगा यहाँ से फैन। ठीक है, फैन एनर्जी का ट्रांसफ़र करेगा, Mechanical एनर्जी वो ट्रांसफ़र होगी हमारे जनरेटर में, और जनरेटर क्या करेगा हमारा Electrical एनर्जी डेवलप करेगा, जो कि विद्युत ऊर्जा के फॉर्म में डेवलप करेगा। ठीक है, और ये पवन चक्की लिखी मीन्स ये हमारी क्या है विंड मिल है। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा क्या होता है विंड एनर्जी डेवलप होती है। ठीक है, इंडिया में तो ये चीज़ें नहीं है, ये प्रोसेस नहीं है, क्योंकि इंडिया में हमारे पास इतना एरिया नहीं है जहाँ पर हम लोग क्या कर सकें कि विंड एनर्जी को क्रिएट कर सकें। ठीक है, अब हम नेक्स्ट बात कर रहे हैं, नेक्स्ट क्या हमारी सोलर एनर्जी, सौर ऊर्जा। ठीक है, सौर ऊर्जा क्या होता है कि जो सन सन के द्वारा जो हमारी, जो सूर्य के द्वारा जो हमें ऊर्जा मिलती है, वो ऊर्जा जो मिलती है हमें वो कहलाती है हमारी सौर ऊर्जा। ठीक है, सूर्य जो है ऊर्जा का बहुत बड़ा भंडार है, सूर्य से प्राप्त ऊर्जा को ही सौर ऊर्जा कहते हैं। कैसे मिलती है बेटा? तो यहाँ पर क्या है, ये हमारा सन है, सन से जो हमारी एनर्जी निकल रही है वो हमने क्या किया, लेंस के थ्रू फोकस कर लिया किसी एक पॉइंट पे। देख सकते हैं ये पर्टिकुलर पॉइंट पे हमने क्या किया है, फोकस कर दिया है। अब यहाँ पर पॉइंट पे क्या होगा, यहाँ पर पॉइंट पे हीट एनर्जी डेवलप हो जाएगी, ऊष्मा ऊर्जा हमारी क्या होगी, बन जाएगी। अब वो ऊष्मा एनर्जी को हम लोग क्या कर रहे हैं, भट्टी में, फर्नेस में या बॉयलर में हम लोग क्या कर रहे हैं, वो ट्रांसफ़र कर दे रहे हैं। और जैसे ही हम लोग भट्टी में बॉयलर में ट्रांसफ़र करेंगे तो क्या होगा, वो जो एनर्जी होगी वो हमारी किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी, भाप में, स्टीम में कन्वर्ट हो जाएगी। और जैसे ही इसको स्टीम में कन्वर्ट करेंगे तो उसको हम लोग क्या करेंगे कि टरबाइन में ट्रांसफ़र कर देंगे। और जैसे ही टरबाइन में ट्रांसफ़र करेंगे तो क्या होगा, वो उसका प्रेशर घटेगा, और प्रेशर घटने के कारण वो हमारी लिक्विड में कन्वर्ट होकर कंडेंसर में चली जाएगी। संग संघनित लिखा है मीन्स कंडेंसर में हमारी क्या होगी, चली जाएगी। और बाकी जो एनर्जी हमारी बचेगी, ठीक है ना, जो एनर्जी हमें मिलेगी टरबाइन से, वो टरबाइन की एनर्जी हम लोग क्या करेंगे, इलेक्ट ये जो जनरेटर है हमारा इलेक्ट्रिक जनरेटर, इसमें हम लोग क्या करेंगे, Electrical एनर्जी को प्रोड्यूस करा देंगे। ठीक है, तो इस तरीके से क्या हो रहा है कि हम लोग सोलर एनर्जी का यूज़ करके Electrical एनर्जी में क्या कर रहे हैं, हम लोग कन्वर्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो ये कहलाता है हमारा हमारा क्या कहलाता है, सौर ऊर्जा। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ये जो प्रोसेस हो रही है, ये प्रोसेस क्या हो रही है, बॉयलर में हमारा एनर्जी आ रही है, एनर्जी गर्म होती है, बॉयलर में क्या होगा, वो गर्म होगी, गर्म होने के कारण वेपर फॉर्म में कन्वर्ट होगी, वो टरबाइन में जाकर टरबाइन क्या करेगा, टरबाइन में प्रेशर ड्रॉप होता है, दाब कम होगा, तो ये जो स्टीम होगी वो स्टीम किस पे डेवलप होगी, लिक्विड में कन्वर्ट होगी। और लिक्विड में कन्वर्ट होने के बाद ये कंडेंसर में जाएगी, कंडेंसर और कंडेंस करेगा उसे, उसकी उसको कूलिंग करेगा, कूलिंग के बाद फिर ये पंप के द्वारा फिर बॉयलर में जाएगी। तो ये प्रोसेस कंटिन्यूसली चलती रहती है। लेकिन जो टरबाइन से हमें आउटपुट मिलेगा, टरबाइन से जो वर्क मिलेगा हमें, जो कार्य मिलेगा, उसके द्वारा हम लोग क्या करेंगे, विद्युत जनरेटर को या Electrical जनरेटर को चला के Electrical एनर्जी को प्रोड्यूस करा देंगे। तो ये भी हमारा क्या है, सो, सोलर एनर्जी भी हमारी क्या है, एक तरह से हमारी क्या है, एनर्जी को प्रोड्यूस करने का एक सोर्स है। ठीक है, नेक्स्ट बात कर रहे हैं हम लोग, नेक्स्ट है हमारा जैव द्रव्य ऊर्जा। जैव द्रव्य ऊर्जा क्या होता है, जैसे हम लोग वृक्ष की बात कर रहे हैं, फसल की बात कर रहे हैं, तालाब की बात कर रहे हैं, झील से प्राप्त कर रहे हैं, तो इन सब से जो हमें ऊर्जा मिलती है वो ऊर्जा हमारी कहलाती है बायोमास एनर्जी, या हम लोग कहते हैं जैव द्रव्य ऊर्जा। ठीक है, अब ये बनती कैसी है कि बायोमास जो ईंधन का विशेष गुण होता है कि ये सौर की ऊर्जा को अपने अंदर संचित करता है तथा जलने पर वो रूप में वापस करता है। मीन्स क्या होता है कि जो बायोमास फ्यूल होता है वो इस तरीके का फ्यूल होता है कि जब उसमें सन की एनर्जी पड़ती है, सन की लाइट की एनर्जी पड़ती है, तो वो अपने अंदर ट्रांसमिट कर लेता है। ठीक है, लेकिन जब वो जलता है, बर्न होता है, तो वो एनर्जी को क्या करता है, हीट एनर्जी के फॉर्म में वो ट्रांसमिट करता है। ठीक है बेटा, तो यही लिखा है, बायोमास ईंधन एक तरह का स्पेशल प्रॉपर्टी होती है, ये सौर की ऊर्जा को अपने संचित करता था, जलने पर उसके रूप में वापस करता है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर हम दिखा सकते हैं, देख लीजिए यहाँ पे जो फिगर बना हुआ है, ये फिगर किसका है, बायोमास फ्यूल का है। कैसे है, देखिए यहाँ पर क्या है, ये यहाँ पर हमारा गोबर और पानी का मिश्रण है, वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, धीरे धीरे सड़क के सड़क के नीचे हमारा जो ये कंटेनर बना है, इस कंटेनर में हमारा क्या हो रहा है, ये हमारा गोबर और पानी का मिक्सचर हमारा चला आ रहा है। यहाँ पर क्या हो रहा है, धीरे धीरे इकट्ठा होता जा रहा है। ठीक है, तो धीरे धीरे इकट्ठा होगा तो क्या होगा, यहाँ पर इकट्ठा होने के कारण क्या होगा कि यहाँ पर इसकी एनर्जी, एनर्जी का जो ट्रांसमिशन है वो यहाँ पर एनर्जी जो है बनने लगेगी धीरे धीरे, बायोगैस क्या होगी इसमें बनने लगेगी। ठीक है, और यहाँ पर हमने क्या रखा है, इस इधर लाइन से हम लोगों ने डोम बना रखा है। डोम मीन्स कि एयर जो इसमें गैसेस पार्टिकल हमारे बनते हैं, ठीक है, जो गैसेस पार्टिकल बनते हैं वो गैसेस पार्टिकल हमारे इस डोम के थ्रू हमारे क्या हों, बाहर निकलते रहें। ठीक है, मीन्स इतने सडनली हाई प्रेशर ना क्रिएट हो जिससे बायोगैस डेवलप ना हो। उसके बाद यहाँ पर धीरे धीरे जो बायोगैस बनेगी वो धीरे धीरे क्या होगी, इस मेन पाइप के थ्रू, बायोगैस पाइप के थ्रू बाहर हमारी निकलेगी। ठीक है, तो ये जो हमारा एनर्जी बन रही है बायोमास एनर्जी, इसमें भी काफ़ी समय लगता है, कई साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल लग जाते हैं, कभी-कभी हमारे दस साल भी लगते हैं जब हमारी ये बायोमास एनर्जी हमारी बन के स्टार्ट होती है। ठीक है, तो ये समय हमारा, ये भी हमारा काफ़ी काफ़ी अच्छी एनर्जी होती है जो कि अपने आप बनती है। इसमें कोई भी हमारी कोई भी एनर्जी सोर्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती, ओनली सनलाइट की एनर्जी रिक्वायरमेंट होती है जिससे हमारी क्या होती है, ये एनर्जी हमारी बनती है। ठीक है, नेक्स्ट बात कर रहे हैं न्यूक्लियर एनर्जी सोर्सेज, नाभिकीय ऊर्जा स्रोत। तो नाभिकीय ऊर्जा स्रोत क्या होते हैं, नाभिकीय ऊर्जा स्रोत एक ऐसे स्रोत होते हैं जो अन्य अन्य ईंधन की तुलना में बहुत कम मात्रा में खर्च होकर अत्यधिक ऊर्जा प्रदान करते हैं। ठीक है बेटा, तो क्या है, ये ऐसे स्रोत होते हैं जो हमारे अन्य अन्य जो हमारे ईंधन स्रोत रहे, नेक्स्ट हम अभी तक हम लोगों ने जितने भी एनर्जी सोर्स पढ़े थे उन सब के जो अगर कंपेयर की जाए उससे ये ज़्यादा ऊर्जा प्रदान करते हैं, लेकिन कम मात्रा में खर्च होते हैं। ठीक है, इसमें क्या होता है, इसमें जो न, जो हमारा ये हमारी न्यूक्लियर एनर्जी होती है ये किसमें होती है, न्यूट्रॉन के न्यूक्लियस में होती है। ठीक है, और उसको तोड़ने या जोड़ने से जो हमारी ऊर्जा बनती है उसको हम लोग कहते हैं नाभिकीय ऊर्जा, या हम लोग कह रहे हैं उसे न्यूक्लियर एनर्जी। ठीक है बेटा, तो न्यूक्लियर एनर्जी कहाँ पर डेवलप होती है, न्यूक्लियर एनर्जी हमारी जो डेवलप होती है वो डेवलप होती है हमारे न्यूक्लियस में। ठीक है, जहाँ पर होते हैं न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। ठीक है ना, न्यूट्रॉन जो प्रेजेंट होते हैं न्यूक्लियस में उसको तोड़ने पे, उसमें जब एनर्जी प्रोवाइड करते हैं उसको तोड़ने के लिए जब वो या उसको जोड़ने में जो एनर्जी निकाली जाती है तो वो जो एनर्जी होती है उसी को हम लोग कहते हैं नाभिकीय ऊर्जा, या कहते हैं न्यूक्लियर एनर्जी सोर्सेज। ठीक है बेटा, क्लियर हो रहा है यहाँ पे? ठीक है, ठीक है बेटा, तो मैं आपको बता दूं यहाँ तक का, यहाँ तक का मेरा चैप्टर जो है चैप्टर वन मेरा कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स। तो जिन लोगों ने मेरा चैनल नहीं देखा है चैनल को देख लीजिएगा, मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में आपको बता रखा है चीज़ों को। ठीक है, चीज़ों को मैंने एक्सप्लेन कर रखा है वहाँ पे कि हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाइएगा। ठीक है, हमारे youtube channel पे ज्वाइन हो जाइएगा, जहाँ से आपको हमारे इस semester के वीडियोस, जो भी हमारे फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स हैं वो सारे सब्जेक्ट्स के वीडियोस हमारे youtube channel पर आपको अवेलेबल होंगे इस सेमेस्टर के। ठीक है फ्रेंड्स, तो सभी लोग जुड़ जाइएगा। ठीक है, और अपने फ्रेंड्स को भी बता दीजिएगा जिससे वो लोग भी आपस में सब लोग जुड़ जाएं। ठीक है friends, okay, thank you friends.